गुड मॉर्निंग एवरीवन उम्मीद है आप सभी लोग घर पे होंगे और कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव ज़रूर कर रहे होंगे। इस बात का ख्याल ज़रूर रख रहे होंगे कि आप सारे लोग कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे हैं और आपके आसपास में जितने लोग हैं वो भी कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे हैं। एक चीज़ और कि जिस किसी का भी टर्न अभी आ रहा है, जो भी एलिजिबल है, उनको आप ज़रूर इनकरेज करें वैक्सीनेशन वगैरह कराने के लिए, ताकि ये जो भी लोगों के कॉन्टैक्ट से ये फैल रहा है वो वो मेथड ही, वो मोड ही टूट जाए एक तरीके से। ठीक है? तो लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था उसको एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं, फिर आगे हम कंटिन्यू करते हैं। तो जिस टॉपिक के अंदर में हम सब टॉपिक्स पढ़ रहे हैं उस टॉपिक का नाम था एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में कुछ सात आठ पॉइंट्स थे, उनमें हमने सबसे पहला पॉइंट अच्छे से डिस्कस किया हुआ था। और पहला पॉइंट क्या था? प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, जिसमें हमने loosening and tilling of soil देखा था। उसमें जो डिवाइसेस यूज़ हो रहे थे, इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ हो रहे थे, उनका भी आ, हमने स्टडी अच्छे से किया था। फिर उसके बाद अगला जो स्टेप था वो था सोइंग, सीड्स को ज़मीन में बोना। ठीक है, वो प्रोसेस भी हमने देखा था। इसमें भी कुछ इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, वो भी पढ़ा था हमने। फिर अगला स्टेप जो होता है एडिंग मैन्योर और फर्टिलाइज़र्स टू the soil. ठीक है, तो मैन्योर और फर्टिलाइज़र्स को ऐड करने का जो प्रोसेस है वो भी ढंग से हमने पढ़ा हुआ था और वो क्यों करते हैं ये अच्छे से क्लियर हो गया था। इसके बाद अगला पॉइंट हमने जो स्टार्ट किया था वो था इरिगेशन, मतलब सिंचाई, पानी पानी जो है, पानी डालना। मतलब किसी भी तरह का क्रॉप अगर हम प्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसको स्टार्ट में ढेर सारे अमाउंट में पानी चाहिए होता है। कुछ वो डिपेंड करता है, वैसे रिलेटिव होता है सारी सारे फसलों में। कुछ फसलों में बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है, कुछ में बहुत कम पानी की ज़रूरत पड़ती है। और ये जो भी हम सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, ज़रूरी नहीं है कि हर एक फसल में एग्जैक्टली यही स्टेप्स हों। ये स्टेप्स आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं। पहला स्टेप हो सकता हो दूसरे तीसरे में चला जाए या और तीसरा चौथा पॉइंट जो है फर्स्ट पॉइंट पे चला जाए, तो ये चीज़ें हो सकती हैं। जैसे जनरली अगर हम उसकी बात करें, धान की बात करें, तो धान को अलग से थोड़े से एरिया में तैयार किया जाता है पहले, और जब वो थोड़ा थोड़ा बड़ा बड़ा पौधा हो जाता है उसके बाद में पहले खेत में पानी डालते हैं, उसके बाद ही उसको बोआ जाता है, बोया जाता है। उसको सीड्स के फॉर्म में नहीं बोया जाता, उसको छोटे छोटे पौधों के फॉर्म से फॉर्म में बोया जाता है। तो वो थोड़ा सा उसका मेथड डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये सारे स्टेप्स ऑलमोस्ट इन्हीं सीक्वेंस में होता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, सॉइल को प्रिपेयर करते हैं। कई बार प्रिपरेशन ऑफ सॉइल जब कर रहे होते हैं उसी के साथ में ही थोड़ा बहुत खाद मिला देते हैं, खास करके जो ऑर्गेनिक वाला होता है, मैन्योर जो होता है उसको मिला देते हैं और उसके बाद उसको कुछ दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है। उसके भी अपने खुद के एडवांटेजेस हैं कि वो मिट्टी, मिट्टी का जो स्ट्रक्चर होता है वो ज़्यादा अच्छा बना देता है, ऐसा बना देता है कि मिट्टी के अंदर तक आराम से हवा जा सके, ठीक है। तो लास्ट लेक्चर में हमने इरिगेशन के बारे में पढ़ा था और उसमें हम इरिगेशन के टेक्निक्स के बारे में हमने छोड़ रखा था कि हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। तो आज हम इरिगेशन के टेक्निक्स पढ़ने वाले हैं। हमारे इधर साइड में कौन से टेक्निक यूज़ होता है वो हम सबको पता है कि कहीं पे भी बोरवेल वगैरह कर देते हैं और उससे ही पानी पाइप के थ्रू खेत में पहुंचाते हैं। ये हमारे यहाँ पे सबसे सिंपलेस्ट मेथड यूज़ किया जाता है। यहाँ पे क्या किया गया है, सबसे पहला ट्रेडिशनल मेथड ऑफ इरिगेशन क्या कह रहा है कि the water available in wells, lakes and canals is lifted up by different methods in different regions for taking it to the fields. तो जनरली जो पानी होता है, पानी कहाँ से हम अवेलेबल करवाते हैं, एक तो या तो वेल्स में से, कुएँ में से, या फिर लेक्स हो सकते हैं, झील हो सकते हैं, या फिर कैनल्स हो सकते हैं। कैनल्स मतलब कैनल्स का हिंदी आप एक बार सर्च कर लेना। कैनल्स मतलब याद था मुझे, मैं भूल चुका हूँ अभी। नहर होता है, हाँ नहर, ठीक है। तो नहर के थ्रू भी जो नहर में जो पानी इकट्ठा होता है उस पानी का यूटिलाइजेशन किया जाता है खेतों में। कैसे यूज़ किया जाएगा? ऑब्वियसली वहाँ से कोई ना कोई रास्ता बनाया जाएगा ताकि वो पानी वहाँ से निकल के उस खेत में जा सके। तो वो या तो वहाँ से कुछ कोई ना कोई मतलब ऐसे सेटअप ही होता है, उस सेटअप के थ्रू ही हम पानी को उस सोर्स ऑफ वाटर से खेत तक पहुँचाते हैं। सोर्स ऑफ वाटर यहाँ पे क्या क्या है? वेल्स हो गई, लेक्स हो गए, कैनल्स हो गए। कई बार नदी का भी हो सकता हो, ऐसा करते हो, वैसे मैंने सुना तो नहीं है, ठीक है, अगर करते होंगे तो आप मुझे बता सकते हो। कैटल और human labour is used in these methods. चूँकि ट्रेडिशनल मेथड्स हैं, ट्रेडिशनल मेथड्स में मशीन्स का यूज़ जनरली नहीं होता है। तो जब मशीन नहीं यूज़ किया जाएगा तो मशीन की जगह में कुछ तो यूज़ किया जाएगा। तो वहाँ पे आता है लेबर। लेबर का काम कौन करेगा? या तो इंसान करेंगे या फिर जानवर करेंगे। तो ट्रेडिशनल मेथड में जानवर और इंसान ही ज़्यादातर काम कर रहे थे। अगर हम अभी तक के जितने भी प्रोसेस हमने पढ़ा हुआ है उन सारे प्रोसेस में हमने यही देखा कि जनरली जो ट्रेडिशनल मेथड्स थे उसमें ह्यूमन का या तो यूज़ हो रहा है या फिर जानवर का यूज़ हो रहा है। मतलब इंसान, इंसान का तो काम आ ही रहा है, इंसान का लेबर तो लग ही रहा है, वो तो मतलब उसको डिनाई कर ही नहीं सकते। साथ में कुछ जगहों पे जो है जानवरों का यूज़ कर लिया जा रहा है, कुछ जगहों पे जानवरों का यूज़ नहीं कर रहे हैं। जैसे अगर हम बीज को बोने की बात करें, सोइंग ऑफ सीड्स के बारे में बात करें, तो जहाँ पे हम ऐसे ही स्प्रेड करना है, हाथ से ही स्प्रेड करना है, तो वहाँ पे हम जानवरों का यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन इंसान का लेबर तो यूज़ हो ही रहा था। अगर हम अभी के मॉडर्न मेथड्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी इंसान का यूज़ हो रहा है। इंसान एटलीस्ट जो भी इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहा है वो इक्विपमेंट्स अपने आप तो चल नहीं रहा है, उसको चला, उसको ऑपरेट करने के लिए इंसान की ज़रूरत पड़ रही है। वो बात अलग है कि आज के टाइम में जो लेबर वर्क है वो रिलेटिवली बहुत ज़्यादा कम हो गया है, ठीक है। So these methods are cheaper but less efficient, less efficient. तो ये जो मेथड्स हैं जिसमें इंसान का, इंसान का लेबर यूज़ हो रहा है या फिर जानवरों का लेबर यूज़ हो रहा है, ये चीप तो हैं, बहुत सस्ते हैं, लेकिन इसकी एफिशिएंसी बहुत कम है। एफिशिएंसी कम कैसे है? बहुत ज़्यादा टाइम इस इन मेथड्स में लगता है और बहुत कम इनपुट जा पाता है, ठीक है। तो बहुत कम इनपुट जा पाता है, इसी को बोलते हैं एफिशिएंसी, मतलब कम एफिशिएंसी। ज़्यादा एफिशिएंसी कब होता? जब हमें कम टाइम में ज़्यादा आउटपुट मिल जाता, ठीक है। कम इनपुट देने से ज़्यादा आउटपुट अगर मिल जा रहा है, इसका मतलब ये होगा कि एफिशिएंसी बहुत अच्छी है। लेकिन ज़्यादा इनपुट दे रहे हैं और आउटपुट बहुत कम मिल रहा है, पता चल, जब पता, पता चल रहा है कि एक किसान को खेत में पानी डालना था और पानी डालने में ही एक दो दिन का टाइम लग गया, तो ये तो कहीं से भी इकोनॉमिकल नहीं हुआ। कहीं हो सकता हो सस्ता पड़ा, लेकिन उसके पीछे जो उसका लेबर वर्क लगा हो, उसके पीछे जो उसने मेहनत करी होगी, उसकी खुद की जो हेल्थ होगी, उस, उसके साथ में वो कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा होगा। तो ये एक तरीके से बहुत ज़्यादा एफिशिएंट मेथड नहीं होता है। तो the various traditional ways are moat system, जिसमें पुली वगैरह लगा हुआ होता है, और second one is chain pump. Moat system left side में ये जो फिगर दिया हुआ है वो मोट सिस्टम ही बना हुआ है। अब इसके बारे में uh, हल्का फुल्का इस फिगर से तो ये समझ में आता है कि देखो एक पुली लगा हुआ है, पुली से कनेक्टेड एक ये घड़ा टाइप का या एक बर्तन टाइप का है, ठीक है, एक पॉट टाइप का है। इस पॉट में ही पानी कैरी किया जा सकता है और पुली से खींच के अंदर से पानी बाहर निकाला जाता है। और ये जो वेल है, वेल के वेल के पास में एक पतली सी समझ लो नहर टाइप का ही रास्ता बनाया गया, मतलब एक ऐसा रास्ता बनाया गया है जिसके थ्रू अगर पानी, जिसमें अगर पानी डाला जाए तो वो डायरेक्टली जहाँ पहुँचाना होगा वहाँ पे पहुँच जाएगा, समझ रहे हो। तो ये चीज़ें क्या है कि एक वेल है, वेल के पास में से पतली सी एक नहर टाइप की जगह खोदी गई है जो कि खेत से कनेक्टेड है। अब वेल में से पानी निकाल के इस नहर में पानी डाला जाएगा तो ये पानी धीरे धीरे करते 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 जहाँ तक इसको पहुँचाना होगा वो वहाँ तक पहुँच जाएगा, ठीक है। कैसे पहुँच जाएगा? कुएँ में से पानी बाहर निकाल के इस इस नाली में डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये जो नाली है या फिर कैनल है, इस कैनल में डाल रहा है, इस नाली में डाल रहा है और नाली के थ्रू होते हुए पानी अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचा रहा है। वो डेस्टिनेशन क्या है? इस किसान का खेत, ठीक है। तो ये सिस्टम थोड़ा सा कन्वीनियंट सिस्टम है, इसमें पुली का यूज़ हो रहा है जो कि आप देख सकते हो। पुली से खींच के पानी को बाहर निकाला जाता है और उस पानी को उड़ेल दिया जाता है इस इस नाली में, ठीक है। तो इस सिस्टम को बोलते बोलते हैं मोट सिस्टम। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सिस्टम है चेन पंप, ठीक है। दूसरा सिस्टम है चेन पंप और थर्ड सिस्टम है ढेकली एंड फोर्थ वन इज़ राहत सिस्टम, ठीक है। ये चीज़ें कैसे काम करती हैं थोड़ा सा इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया नहीं है, बस इसको आप ऐसे ही समझ लो, ठीक है। कैसे किया गया है कि एक एक कोई चेन से जुड़ा हुआ ये एक पुली टाइप का सिस्टम है, ठीक है। और इसके ऊपर एक बर्तन रखा हुआ है, जुड़ा हुआ है। तो बर्तन जब नीचे जाता है पानी इकट्ठा करता है और जब ऊपर जाता है तो उड़ेल देता है, ऐसे कुछ सिस्टम होता है, ठीक है। इन द सेम मैनर ढेकली का भी सिस्टम है। ढेकली में क्या है, ढेकली में जो हमने पहला सिस्टम देखा था मोट सिस्टम, मोट सिस्टम में एक पुली यूज़ हुआ करता था, लेकिन इस ढेकली वाले सिस्टम में पुली की जगह पे एक ऐसा सिस्टम यूज़ किया, एक लिवर वाला सिस्टम यूज़ किया गया है। ये वाला सिस्टम आप जनरली रेलवे स्टेशन पे देखते हो, रेलवे फाटक पे देखते होगे कि एक साइड में सॉरी एक साइड में वेट डाल दिया जाता है, ठीक है, और दूसरे साइड में ये बर्तन डाला गया है, ठीक है। बर्तन में वेट को जो है जब हल्का कर देंगे तो ये जो लीवर वाला पार्ट है ये नीचे चला जाएगा और बर्तन जो है, ये जो बाल्टी है, बाल्टी नीचे चला जाएगा और बाल्टी में पानी भर जाएगा, बाल्टी में पानी भर जाएगा। फिर उसके बाद से यहाँ पे ये वाला जो साइड है, इस साइड में वेट बढ़ा देते हैं ताकि वो बाल्टी ऊपर आ जाए। अब उस बाल्टी में पानी भर चुका होगा। चूँकि ये पुली वाला सिस्टम नहीं है तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा रिलेटिवली मेहनत पड़ती है, ठीक है। तो ये ढेकली सिस्टम जो है बिल्कुल मोट सिस्टम जैसा, बस ये है कि मोट में और ढेकली में एक ही डिफरेंस है कि दोनों में एक में पुली लगा हुआ है, दूसरे में पुली वाला सिस्टम नहीं है, लीवर वाला सिस्टम है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ जो सिस्टम है ये है राहत सिस्टम, ठीक है।
तो ढेकली में भी एक तरीके से लेबर वाला सिस्टम है और राहत वाले सिस्टम में ऑक्स वगैरह का यूज़ किया जाता है, बैल वगैरह का यूज़ किया जाता है और बैल ये घूमते हैं और इससे कुछ ऐसा सिस्टम होता है कि ये सामने जो चरखा दिख रहा है वो चरखा घूमता है और चरखे से जुड़े हुए बर्तन लगे हुए हैं, ठीक है। बर्तन जब नीचे की तरफ जाएगा तो वहाँ से पानी भरता है और जब ऊपर जाएगा, ऊपर से वापस जब नीचे आ रहा होगा तो पानी उड़ेल देता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम होता है और इस सिस्टम के थ्रू ही ट्रेडिशनल मेथड्स से हम इरिगेशन करते थे। कह रहा है pumps are commonly used for lifting water. Generally water को लिफ्ट करने के लिए पंप का यूज़ किया जाता है। Diesel, biogas, electricity and solar energy is used to run these pumps. अभी जो सिस्टम यूज़ किया जाता है इसमें हम जनरली पंप यूज़ करते हैं। टुल्लू, कुछ लोग बोलते हैं टुल्लू पंप बोलते हैं और कुछ लोग जो है और भी कई सिस्टम बोल सकते हैं, ट्यूबवेल बोल देते हैं। तो ये सारे सिस्टम में पंप यूज़ होता है और वो पंप क्या करता है, ज़मीन में से पानी बाहर निकालता है। किसकी किसके थ्रू? कुछ एक मोटर लगा होता है, उस मोटर के थ्रू। और वो मोटर रन किस पे करता है? वो डीजल से चल सकता है, बायोगैस से चल सकता है, या फिर इलेक्ट्रिसिटी से चल सकता है, या फिर सोलर एनर्जी से भी चल सकता है। सोलर सोलर एनर्जी वाला जो सिस्टम है ये थोड़ा सा कम देखा जाता है। वो इसके पीछे कारण ये है कि इसका इंस्टॉलमेंट कॉस्ट बहुत ज़्यादा महंगा है। अगर एक बार इंस्टॉल कर लो फिर उसके बाद से काफ़ी दिनों तक फ्री में आपका सारा काम होता है। इसमें आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल भी नहीं देना पड़ता है। गाँव में एक अच्छी बात ये है, अच्छी बात बोलो या फिर जो भी आपको डिसाइड करना हो वो डिसाइड कर लो, लेकिन गाँव में इलेक्ट्रिसिटी बिल ज़्यादा नहीं आता है। आप कितना भी बिजली यूज़ कर लो, इलेक्ट्रिसिटी बिल ज़्यादा नहीं आता है। तो बहुत सारे लोग इसका फ़ायदा उठा लेते हैं कि कितना भी यूज़ कर लो, बिजली बिल तो ज़्यादा आना नहीं है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, तो बाकी लोगों के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये सिस्टम आपको याद रखना है। ट्रेडिशनल मेथड्स में किसी तरह का कोई भी पंप नहीं यूज़ हो रहा था, उसमें किसी तरह का कोई इसीलिए एनर्जी का सोर्स नहीं चाहिए था, सारा का सारा खुद ही इंसान को करना होता था या फिर किसी जानवर का यूज़ करना पड़ता था। लेकिन अभी का सिस्टम जो है इसमें हम पंप वगैरह यूज़ करते हैं। पंप को चलाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई चाहिए होती है या फिर पावर की सप्लाई चाहिए होती है। वो पावर कहाँ से मिलेगा? या तो वो डीजल से मिलेगा या फिर बायोगैस से मिलेगा या फिर इलेक्ट्रिसिटी से या फिर सोलर एनर्जी से, ठीक है। तो अभी तक जो आपको आपने पढ़ा हुआ ये सारा चीज़ आपको आई होप सब कुछ समझ में आया होगा। रिवाइज़ करते रहना है, बाकी घर पे रहना है और सेफ रहना है। बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.